YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
और कालका में एक नाबालिग की पिटाई का वीडियो सामने आया है और इस नाबालिग को पीटने वाला कोई और नहीं बल्कि खुद उसका पिता है। मिली जानकारी के अनुसार ये बेरहम बाप अपनी बेटी और पत्नी को बुरी तरह पीटता था और पिटाई इसलिए कि उसने पत्नी अपने मायके से पैसे लाकर उसे दे। मामला 19 जून का है, जब पैसे की मांग को लेकर ये बेरहम बाप अपनी पत्नी और बेटे की पिटाई कर रहा था। तब इस नाबालिग की मां ने किसी तरह अपनी जान बचाकर शोर मचाया, जिसके बाद आसपास के लोगों ने इस नाबालिग को बेरहम बाप की चुंगल से बचाया। फिलहाल इस मामले में पुलिस जांच कर रही है। पुलिस ने इस मामले में आरोपी पिता को गिरफ्तार भी कर लिया है। पुलिस ने पंचकुला के सेक्टर 20 से आरोपी पिता को गिरफ्तार किया। तो आपको बता दें, कल से एक वीडियो काफी viral हो रहा है सोशल मीडिया पर, जहां पर एक बेरहम बाप अपनी खुद के बेटे की बुरी तरह से पिटाई करते हुए नजर आता है। आरोप लगे हैं इस बाप पर कि अपनी पत्नी के साथ भी मारपीट करता था और बेटी के साथ तो मारपीट करता ही था। साथ ही आपको बता दें कि अपनी पत्नी को पैसों के लिए भी दबाव बनाता था कि वो मायके से पैसे लेकर आए और उसके बाद पुलिस को अब कामयाबी मिली है। पुलिस ने इस बेरहम बाप को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें, पंचकुला के बीच सेक्टर से इस पिता को गिरफ्तार किया गया है और आगे की जांच की जा रही है। तो खौफनाक चेहरा रिश्तों का यहां देखने को मिलता है, जहां पर एक बाप अपनी नाबालिग लड़की को बुरी तरह पीटता हुआ नजर आ रहा है और ये वीडियो सोशल मीडिया पर खूब viral भी हो रहा है, जहां पर वो अपनी नाबालिग बेटी के साथ मारपीट करता हुआ नजर आ रहा है। पिटाई का ये वीडियो viral हुआ और उसके बाद आपको बता दें कि जांच भी शुरू हुई और पुलिस ने इस आरोपी बाप को गिरफ्तार कर लिया। पंचकुला के बीच सेक्टर से इस आरोपी बाप को गिरफ्तार किया है। लगातार सोशल मीडिया पर यह वीडियो viral हुआ था, जो रिश्तों की मर्यादा को शर्मसार करता हुआ नजर आ रहा है, जहां पर एक पिता अपनी बेटी को मार रहा है, वो भी सिर्फ इस वजह से क्योंकि उसकी मां उन्हें मायके से पैसे लाकर नहीं देती, जिसके चलते बाप अपनी पत्नी और अपनी बेटी दोनों के साथ मारपिटाई करता था। लेकिन जिस समय यह वाकया कैमरे में कैद हुआ, उस समय पत्नी ने पड़ोसियों को बुलाया और किसी तरह अपनी बेटी को इस बाप के चुंगल से छुड़ाया।